आज मैं आपको बनागा सिखाऊंगी चिकन तिक का बार्बीक्यू इसके लिए आपको चाहिए चिकन दो किलो अधर्ट लेसन का पेस दो खाने के चमच दही एक कप ऑईल एक खाने का चमच नमक हजबजाइका लाल मिर्श का पाउडर तीन खाने के चमच अब इसको का पाउडर एक खाने का चमच और आपको यलो फूड चाहिए तो पीस होते हैं वो चोटे होते हैं इसलिए आपटे अग्यिक्ट लिए अब इसको कांटे की मदद से गूध लें इस तरह से यह मैं इसको इसलिए कर रही हूं ताकि जो मसाला हम इस पर लगाएंगी वो अच्छी तरह से इसमें रच जाए यह सारे बोटियों को आपने इसी तरह से कर लेना है अब हम इसकी मेरिनेशन त्यार करेंगे सबसे पहले दही ले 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 इसमें मैं डालूँगी अब इसमें नमक डालूँगी लाल मिर्श का पाउडर अधिरक लेस्टन का पेज शामिल करें से इसमें लीमू का रास शामिल करें अब मैं इसमें डालूँगी हल्दी जीरा पाउडर करें मसाला पाउडर जर्दा रंग और काली मिर्च अब इन तमाम चीज़ों का वच्छे से मिक्स कर लें मैरी नेशन के लिए मैंने मसाला त्यार कर लिया है अब इस मसाले को आपने डालना है चिकन पर अब इसके उपर से ये ओईल तोड़ा सा डाल दें इस मसाले को आप अच्छी तरह से चिकन पर लगा लिए चिकन को मैंने मैरी नेट कर दिये अब आप इसको ओवर नाइट चोड़ देंगे तो मसाला इस पर जादा अच्छी तरह राचेगा और आप इसको अगर जल्दी आपको बनाने में तो आप दो से तीन के अंटे बीच को मैरीनेट करके बार्बीक्यू इसका कर सकते हैं चिकन जो है वो ओर नाइट मैरीनेट हो चुक है अब हम इसको डैफिनिट लिग बार्बीक्यू किचन में नहीं हो सकता तो हम इसको ओपने एर करेंगे अब मैं इनको सीखों पर लगाऊंगी इस तरह से आपने इसको लगाते जाने कोईलों को मैंने अब जिला लिया था अब इस पर इन सीखों को अपने रखने जब ये एक साइड से इसमें कलर आजेगा तो आपने इसको टर्न करने इस पर कलर आना शुरू होजेगा तो आप इस पर ओल लगाएंगे ये चिकन अब ये पक चुका है अब मैं इसको एक टिश्चाइब करेंगे इसमें निकालोंगे आप इसको चिम्ते की मदद से निकालें कोईल करते इस परिष् UST कोईल वील पैसे की मारखे इसमें वालेस कि अधिया नाजी चिकन तिका बाद में कि उप्तियार है मेड है कि आप इसको अपसंद करेंगे और अपने घर में ड्राइए नहीं करेंगे आप मेरे चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना मत जूलेगा अला पीस कि इक है उर्काइब करना मत अला चाहां में भारपप समय करना मत जय एभ जरना इंगे उले हैंन?.